नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. मौसम अपडेट इन Haryana. Haryana में बदलते मौसम के मिजाज, 16 सितंबर तक भारी बारिश का अलर्ट। इन दिनों पूरे देश में मौसम करवट ले रहा है। वहीं Haryana के कई जिलों के लिए मौसम विभाग ने भारी बारिश के अनुमानों के चलते प्रदेश में येलो अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग की माने तो 16 सितंबर तक कई जिलों में बारिश हो सकती है। मौसम विभाग की रिपोर्ट के अनुसार Haryana के ज्यादातर जिलों में आने वाले दो दिनों तक बारिश होने की जानकारी दी गई है। इसके चलते दिन व रात के तापमान में हल्की गिरावट की संभावना जताई गई है। Haryana एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के कृषि मेले में पहुंचे कई राज्यों के किसान एक करोड़ पचास लाख रुपए के खरीदे रबी फसलों के बीज। चौधरी चरण सिंह Haryana कृषि विश्वविद्यालय में आयोजित दो दिवसीय रबी कृषि मेला संपन्न हो गया है। मेले के दूसरे दिन भी किसानों की भारी गहमा गहमी रही। मेले में दोनों दिन Haryana के अलावा पंजाब, राजस्थान तथा उत्तर प्रदेश राज्यों से करीब एक लाख इकतीस हजार किसान शामिल हुए। किसानों ने करीब एक करोड़ पचास लाख रुपए के रबी फसलों के सब्जियों की उन्नत व सिफारिश शुदा किस्मों के प्रमाणित बीज तथा फलदार पौधों की नर्सरी खरीदी। विश्वविद्यालय के इतिहास में यह पहली बार है कि इतनी भारी संख्या में किसानों ने कृषि मेले में भाग लिया और इस अवसर पर किसानों ने विश्वविद्यालय की ओर से मिट्टी व पानी की जांच के लिए की गई व्यवस्था का भी लाभ उठाया। मेले में किसानों के आकर्षण का विशेष केंद्र रही कृषि औद्योगिक प्रदर्शनी में करीब 270 स्टॉल लगाए गए थे। इन स्टॉलों पर कृषि प्रौद्योगिकी मशीनें, यंत्र आदि प्रदर्शित किए गए थे, जिन पर किसानों की भारी भीड़ देखने को मिली। पंचायत इलेक्शन अपडेट, पौने दो साल से हो रहा है इंतजार, आखिर कब बनेगी ग्राम सरकार? अब एक और नया पेच फंसा। ग्राम सरकार चुनने के लिए ग्रामीण बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। करीब सात साल पहले चुने गए गांव की सरकार का कार्यकाल लगभग पौने दो साल पहले पूरा हो चुका है। पंचायत चुनाव की अधिसूचना जारी होने के इंतजार में करीब दो साल से फील्ड में काम कर रहे संभावित उम्मीदवार थक चुके हैं। अदालती अड़चन दूर होने के बाद संभावित प्रत्याशियों पर प्रधानी का बुखार फिर से चढ़ा था और हर किसी की नजर बारह सितंबर को प्रस्तावित आरक्षण के ड्रा पर टिक गई थी, लेकिन बीस से एक डाटा उपलब्ध नहीं होने के कारण ड्रा स्थगित हो गया और चुनाव लड़ने की तैयारी में जुटे नेताजी बेचैन हो गए। बहरहाल अधिकारियों के अनुसार बीसीए का डाटा मिलने के बाद ही आरक्षण प्रक्रिया आगे बढ़ सकेगी। राजनीतिक गलियारों से जुड़े लोगों की माने तो अनेक नेताओं का दिल कहीं और दिमाग कहीं चल रहा है। बागी भी चुनाव में राजनीतिक दलों का समीकरण बिगाड़ सकते हैं। फिलहाल माहौल असमंजस, कसमकश, संभावनाओं, आशंकाओं की धुंधली तस्वीर बना रहे हैं। इसे लेकर मतदाताओं के साथ ही राजनीतिक दलों और संभावित प्रत्याशियों के समर्थक कार्यकर्ता भी बेचैन दिखाई दे रहे हैं। चुनाव अक्टूबर अंत तक जाकर होने की संभावना है। सोलर पंप का गलत तरीके से उपयोग करने पर वापस करनी होगी सब्सिडी। कुरुक्षेत्र के अतिरिक्त उपायुक्त एवं मुख्य परियोजना अधिकारी अखिल पिलानी ने कहा कि Haryana सरकार की नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा विभाग द्वारा अनुदान पर दिए गए सोलर पंप को किसी अन्य को बेचने या फिर किसी दूसरी जगह पर लगाने पर कृषि सिंचाई की बजाय सिस्टम को अन्य तरीके से उपयोग करने के बारे में शिकायत प्रशासन के पास संज्ञान में आ रही है।
निर्धारित की गई जगह के अलावा सोलर पंप सेट दूसरी जगह लगाया गया तो सब्सिडी नहीं मिलेगी और अन्य को बेच देने पर उसके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। उन्होंने कहा कि सोलर पंप पर पचहत्तर प्रतिशत अनुदान दिया गया है और उसका उद्देश्य बिजली व साथ में डीजल की खपत को कम करने के साथ साथ पर्यावरण को प्रदूषित होने से बचाना भी है। सोलर पंप के निर्धारित की गई जगह से दूसरी जगह सिस्टम को नहीं लगाया जा सकता और न ही कंपनी ऐसा कर सकती है। ऐसा करने से सरकार सब्सिडी की राशि वापस लेने के हकदार होगी और कंपनी द्वारा दी गई गारंटी भी खत्म कर दी जाएगी। अधिकारी किसी भी समय किसानों को दिए गए सोलर पंप सिस्टम का निरीक्षण कर सकते हैं। एमएसएमई रोहतक जॉब्स, रोहतक में आई सत्रह पदों पर भर्ती। यदि आप भी नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो यह खबर आपके लिए काम की खबर साबित हो सकती है। आपको बता दें कि एमएसएमई टेक्नोलॉजी सेंटर रोहतक में विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए हैं। इच्छुक उम्मीदवार इन पदों के लिए अपने आवेदन भेज सकते हैं। आपको बता दें कि यह भर्तियाँ कॉन्ट्रैक्ट आधार पर की जाएंगी। आवेदन करने की अंतिम तिथि सत्ताईस सितंबर दो हज़ार बाईस तय की गई है। अधिकतम आयु चालीस वर्ष है। भरे गए आवेदन फॉर्म को भारतीय डाक के माध्यम से दिए गए पते यानी उप महाप्रबंधक एमएसएमई प्रौद्योगिकी केंद्र रोहतक, प्लाट नंबर दस और ग्यारह, सेक्टर तीस बी, आईएमटी रोहतक एक दो चार शून्य दो एक Haryana पर भेज सकते हैं। बारहवीं पास विद्यार्थियों के लिए इग्नू में अपार संभावनाएं, इन कोर्सों में एडमिशन ले सकते हैं विद्यार्थी। ऑनलाइन लर्निंग और ओपन एंड डिस्टेंस लर्निंग के लिए भारत की सबसे प्रसिद्ध व प्रख्यात केंद्रीय विश्वविद्यालय इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय इग्नू है। इस केंद्रीय विश्वविद्यालय में एडमिशन के लिए साल में दो बार फॉर्म भरे जाते हैं, पहला जनवरी सेशन के लिए और दूसरा जुलाई सेशन के लिए। जुलाई सेशन की एडमिशन प्रक्रिया अभी जारी है। ऐसे में विद्यार्थी जिनको मेरिट के चलते कॉलेज में एडमिशन नहीं मिला या किसी अन्य कारण से वो रेगुलर कॉलेज और विश्वविद्यालय में नहीं जा पाए, ऐसे विद्यार्थी आसानी से इग्नू से पढ़ाई कर डिग्री हासिल कर सकते हैं। जॉब करने वाले कैंडिडेट भी आसानी से दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से अपनी उच्च शिक्षा जारी रख सकते हैं और इग्नू के किसी भी पाठ्यक्रम में एडमिशन ले सकते हैं। जो लोग कौशल आधारित और ज्ञान आधारित शिक्षा लेना चाहते हैं उनके लिए इग्नू सबसे उपयुक्त विश्वविद्यालय है। जिन विद्यार्थियों ने हाल ही में बारहवीं कक्षा पास की है उनके लिए इग्नू में अपार संभावनाएं उपलब्ध हैं। अनुसूचित जाति एवं पिछड़े वर्ग समाज को Haryana सरकार का बड़ा तोहफा, सौर ऊर्जा पर मिलेगी पिचहत्तर प्रतिशत सब्सिडी। Haryana के बिजली मंत्री चौधरी रणजीत सिंह ने कहा है कि सौर ऊर्जा को वैकल्पिक ऊर्जा के रूप में बढ़ावा देने के दृष्टिगत प्रदेश सरकार ने Haryana में अनुसूचित जाति व पिछड़े वर्ग की धर्मशालाओं की छतों पर लगाए जाने वाले सौर ऊर्जा संयंत्रों पर पिचहत्तर प्रतिशत सब्सिडी देने का एक बड़ा निर्णय लिया गया है। इसी प्रकार सामाजिक संस्थाओं के भवनों को भी पचास प्रतिशत सब्सिडी दी जाएगी। चौधरी रणजीत सिंह ने यह जानकारी पत्रकारों को संबोधित करते हुए दी। उन्होंने कहा कि सामाजिक संस्थाओं के भवनों पर राज्य सरकार पचास प्रतिशत वित्तीय सहायता देगी और शेष पचास प्रतिशत खर्च लाभार्थी संस्थानों को वहन करना होगा।
राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार के लिए 15 अक्टूबर तक होंगे आवेदन। 6 वर्ष से 18 वर्ष के बीच होनी चाहिए बच्चों की आयु। भारतीय बाल कल्याण परिषद ने राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार के लिए बहादुर बच्चों के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि 15 अक्टूबर 2022 निर्धारित की गई है। पुरस्कार पाने वाले बच्चों की आयु 6 वर्ष से लेकर 18 वर्ष आयु के बीच होनी चाहिए और उन द्वारा बहादुरी का कार्य 1 जुलाई 2021 से 30 सितंबर 2022 तक किया हुआ हो। बहादुर बच्चों और संस्थानों से अपील की गई है कि वे निर्धारित तिथि तक आवेदन भारतीय बाल कल्याण परिषद को सभी निर्धारित नियमों सहित भेजना सुनिश्चित करें। परिषद द्वारा देश भर में 25 बहादुर बच्चों को यह पुरस्कार दिए जाएंगे। चयनित बहादुर बच्चों को एक पदक, प्रमाण पत्र तथा नगद राशि देकर सम्मानित किया जाएगा। नगद राशि के रूप में बहादुर बच्चों को 1 लाख रुपए से लेकर 40,000 रुपए तक दिए जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट से Haryana के जेबीटी टीचरों को बड़ी राहत, 2012 व 2013 के मेरिट लिस्ट में शामिल सभी को मिलेगी नौकरी। Haryana में नौकरी बचाने को लेकर लगातार संघर्ष कर रहे जेबीटी टीचर्स को लेकर सुप्रीम कोर्ट की ओर से एक राहत भरी खबर सामने आई है। न केवल साल 2017 में भर्ती सभी बारह जेबीटी की सेवाएं बरकरार रहेंगी, वहीं एडहॉक बेस पर लगे नौ हजार नौ सौ चौवालीस जेबीटी शिक्षक भी पक्के हो जाएंगे। इसी तरह वेटिंग लिस्ट के आठ सौ छप्पन जेबीटी टीचरों को भी नौकरी देने की तस्वीर साफ हो गई है। बता दें कि जुलाई में पंजाब एंड Haryana हाईकोर्ट ने अपने एक फैसले में साल 2017 में नियुक्त बारह सौ उनसठ जेबीटी टीचरों की भर्ती को अवैध ठहराते हुए Haryana सरकार को अपात्र शिक्षकों को बर्खास्त करने के निर्देश दिए थे। इसके बाद इस मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया गया था। मंगलवार को इस मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में दो घंटे बहस हुई। Haryana सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के सामने सभी टीचरों को एडजस्ट करने की हामी भरी है। खट्टर सरकार के इस प्रस्ताव पर सुप्रीम कोर्ट ने मुहर लगाते हुए केस का निपटारा कर दिया है। Haryana के होमगार्ड जवानों के लिए खुशखबरी, अब इतना मिलेगा प्रशिक्षण भत्ता। Haryana सरकार होमगार्ड जवानों को नया तोहफा देने जा रही है। Haryana के 12,000 होमगार्डों को अब आठ सौ रुपए का प्रशिक्षण भत्ता दिया जाएगा। जल्द ही ईपीएफ भी जमा होना शुरू हो जाएगा। गृह विभाग के जरिए दोनों फाइलें मंजूरी के लिए वित्त विभाग के पास पहुंच चुकी है। अब तक होमगार्ड को राज्य में तीन सौ रुपए का प्रशिक्षण भत्ता मिलता था। इसे देखते हुए विभाग ने सरकार को प्रशिक्षण भत्ता तीन सौ रुपए से बढ़ाकर आठ सौ रुपए करने का प्रस्ताव भेजा था, जिसे गृह मंत्री और गृह सचिव की मंजूरी मिल चुकी है। इसके साथ ही पचास पचास प्रतिशत के अनुपात में ईपीएफ जमा करने का प्रस्ताव वित्त विभाग के पास भी पहुंच गया है। भत्ता बढ़ाने में कोई पेच नहीं है, उम्मीद है जल्द ही मंजूरी मिल जाएगी। बता दें कि ईपीएफ के साथ साथ होमगार्ड के लिए नई पेंशन योजना का भी विकल्प खुला है। उच्च अधिकारियों का खास जोर इस समय ईपीएफ की सुविधा शुरू करने पर है। इसके बाद ही उन्हें नई पेंशन योजना में शामिल करने के प्रयास शुरू किए जाएंगे। Haryana सरकार ने गांव को दी बड़ी सौगात, चार क्रम या फिर उससे कम चौड़ाई वाले कच्चे रास्ते होंगे पक्के। Haryana की मनोहर सरकार ने कच्चा पथ योजना गांव से गांव को जोड़ने वाले कच्चे रास्तों को लेकर एक बड़ा फैसला लिया है। इस योजना के तहत अब चार क्रम या फिर इससे कम चौड़ाई वाले कच्चे रास्तों को भी पक्का किया जाएगा और इस काम को करने का जिम्मा जिला परिषद को सौंपा गया है। सरकार के एक अधिकारी ने बताया कि जिला परिषदों को और अधिक मजबूत बनाने के उद्देश्य से यह फैसला लिया गया है। प्रदेश सरकार ने ऐसे सोलह सौ चौबीस रास्तों को चिन्हित किया गया है, जिसमें से शुरुआती चरण में नौ सौ बारह इन कच्चे रास्तों को पक्का किया जाएगा।
एचडीएफसी बैंक का फेस्टिव सीजन पर बड़ा तोहफा, होम लोन की प्रोसेसिंग फीस पर पिचहत्तर परसेंट की छूट। फेस्टिवल सीजन अब आरंभ होने वाला है। फेस्टिवल सीजन के आते ही बैंक और प्राइवेट कंपनियों की तरफ से भी मार्केट में नए नए ऑफर पेश किए जाते हैं। इसी दिशा में एचडीएफसी बैंक की तरफ से भी अपने कस्टमर के लिए फेस्टिव ट्रीट्स ऑफर लाया गया है। बैंक ने होम लोन, शॉपिंग और बैंकिंग सर्विसेज पर डिफरेंट डिस्काउंट ऑफर पेश किए हैं। अब एचडीएफसी सरकारी कर्मचारियों को होम लोन की प्रोसेसिंग फीस में पिचहत्तर परसेंट तक की छूट देगा। वहीं कस्टमर पचास लाख या फिर इससे ज्यादा को होम लोन लेने पर भी इस ऑफर का फायदा उठा सकते हैं। जिन भी सरकारी कर्मचारियों का क्रेडिट स्कोर 800 से ज्यादा होगा वे इस ऑफर का आसानी से लाभ उठा पाएंगे। ऑफर 31 अक्टूबर 2022 तक वैलिड रहेगा। सरकारी कर्मचारियों को इस तारीख तक बैंक में जाकर फॉर्मेलिटीज पूरी करनी होगी। इसके साथ ही एचडीएफसी बिजनेस लोन की प्रोसेसिंग फीस में भी 50% तक की छूट दे रहा है। बैंक ने two wheeler, car, gold, health समेत कई अन्य प्रकार के लोन पर भी इंटरेस्ट रेट कम किए हैं। इन किसानों को नहीं मिलेगी पीएम किसान योजना की बारहवीं किस्त, करवाना होगा ये काम। Haryana के रेवाड़ी स्थित जिले के डीसी अशोक कुमार गर्ग ने किसानों से प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत ई केवाईसी अपडेट करवाने का आह्वान किया है, अन्यथा उन्हें इस योजना के तहत बारहवीं किस्त रिलीज नहीं की जाएगी। उन्होंने इस अवधि के दौरान योजना के तहत किसी भी किसान का नया रजिस्ट्रेशन न करने के लिए भी अधिकारियों को निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा है कि अधिकारी इस बारे में गाँव में मुनादी करवाना भी सुनिश्चित करें। किसानों को इस दौरान यह जानकारी अवश्य दी जाए कि उन्हें अपना ई केवाईसी अपडेट करवाना अनिवार्य है, अन्यथा उन्हें इस योजना के तहत बारहवीं किस्त का लाभ नहीं दिया जाएगा। केंद्र सरकार द्वारा अभी तक इस योजना के तहत 11 किस्त जारी की जा चुकी है। Haryana में आउटसोर्सिंग पॉलिसी के तहत नई भर्ती पर रोक, नियमित स्टाफ के आते ही पुराने कर्मचारियों की होगी छुट्टी। Haryana सरकार मुख्य सचिव ऑफिस की ओर से जारी पत्र में फिलहाल आउटसोर्सिंग पॉलिसी के तहत नई भर्ती पर तुरंत प्रभाव से रोक लगा दी गई है। मुख्य सचिव ऑफिस की ओर से जारी एक सूचना के अनुसार आउटसोर्सिंग पॉलिसी द्वितीय का जिक्र किया गया है, जिसमें नई भर्ती को लेकर तुरंत प्रभाव से रोक लगाई गई है। नौ सितंबर को जारी पत्र के अनुसार मुख्य सचिव ऑफिस की ओर से सभी प्रशासनिक सचिवों, समस्त विभागों, सभी जिला उपायुक्तों, पंजाब Haryana हाईकोर्ट, सभी मंडलायुक्तों, उपमंडल अधिकारियों को भी इस आशय के आदेश की कॉपी भेजी गई है। मुख्य सचिव ऑफिस की ओर से साफ कर दिया गया है कि पार्ट वन और पार्ट टू के तहत नई कोई भी भर्ती कोई अधिकारी नहीं कर पाएगा। यहाँ पर यह भी बताया गया है कि नियमित भर्ती की प्रक्रिया लगातार जारी होने और ग्रुप डी, ग्रुप सी सभी श्रेणियों में नियमित स्टाफ रखे जाने के बावजूद कुछ अधिकारी आउटसोर्सिंग के तहत स्टाफ रख रहे हैं। जो भी कर्मचारी लगे हुए हैं उनको नियमित स्टाफ के आने तक रखा जाएगा। नियमित स्टाफ के पहुंचने के तुरंत बाद इनको हटा दिया जाएगा। लाल निशान में बंद हुआ शेयर बाजार, सेंसेक्स 224 अंक गिरकर साठ हजार तीन सौ छियालीस पर बंद। सोने चांदी की चमक घटी, डॉलर के मुकाबले कमजोर हुआ रुपया। भारतीय शेयर बाजार में तीसरे कारोबारी दिन गिरावट देखने को मिली। सेंसेक्स 224 अंक की गिरावट के साथ साठ हजार तीन सौ छियालीस के स्तर पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी की बात करें तो निफ्टी छियासठ अंकों के उछाल के साथ अठारह हजार तीन के अंक के स्तर पर बंद हुआ। दूसरी ओर सोने में गिरावट तो वहीं चांदी में तेजी देखने को मिली है। चौबीस कैरेट सोना पचास हजार तीन सौ रुपये प्रति दस ग्राम पर बंद हुआ। चांदी की बात करें तो ये छप्पन हजार तीन सौ पचास रुपये प्रति किलोग्राम पर पहुंच गई। रुपया डॉलर के मुकाबले तीस पैसे कमजोर होकर उन्यासी रुपये सैंतालीस पैसे पर पहुंच गया है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi News. नमस्कार।